हेलो दोस्तों, मैं NET/SET/JRF प्रीवियस पेपर्स के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों ये इस सीरीज़ का सेवन्थ वीडियो रहेगा। इससे पहले छः वीडियोस में मैंने important PYQs अपलोड किए हैं और उसके अलावा भी बहुत सारे previousyearpapers और important MCQs भी मैंने डिस्कस किए हैं। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी प्ले लिस्ट में, जहाँ पे NET/SET प्रीवियस पेपर्स के नाम का लिस्ट है। उसके अलावा थ्योरीज के ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स पर आपको वीडियोस मिल जाएंगे प्ले लिस्ट में, जहाँ पे JKSET, LASET, NTA NET paper 1 के नाम का लिस्ट है। उसमें आपको हर एक टॉपिक पर डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा। आप प्ले लिस्ट में जाइए और वहाँ से किसी भी टॉपिक पर वीडियो सर्च कर दीजिए, आपको वो मिल जाएगा। और उसके अलावा अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो, तो telegram channel ज्वाइन कीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 34 से आगे। The report on currency and finance for each of the financial year in India is published by A part. इसका सही आंसर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद question number 35, the number of students in two classes A and B and the respective mean of the marks obtained by each of the class are given in the table below. यानी क्लास ए में 20 नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, यानी एन 20 है। यहाँ पर नंबर ऑफ जो स्टूडेंट्स है वो 80 है और उसके साथ साथ यहाँ पर जो मीन है क्लास ए में वो 10 है और यहाँ पर जो मीन है वो 20। अब हमको क्या बताया गया है, आप कंबाइंड मीन निकाल लीजिए मार्क्स का इन दो क्लासेस का। दोस्तों यहाँ पर जो इसका आंसर है ये गलत है, इस पर आप नहीं जाइए। मैं इसको आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको इस, इस तरह का क्वेश्चन करना होता है। जब भी आपके पास ये कंबाइंड मीन आएगा, आपके पास मीन एक ग्रुप का भी दिया हुआ है और मीन दूसरे ग्रुप का भी दिया हुआ है, एन पहले ग्रुप का भी दिया हुआ है और एन दूसरे ग्रुप का भी दिया हुआ है और आपको कंबाइंड मीन निकालना है तो कैसे आप निकालेंगे। उसके लिए आपको फार्मूला ये याद रखना है। मान लो कि कंबाइंड मीन हमें ए और बी का निकालना है ऐसे, या इसको डबल बार भी आप कर सकते हो। इसका ए बी का मतलब है कि ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों का हमें कंबाइंड मीन निकालना है। इसके लिए फार्मूला क्या है, यानी ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है एन वन। एन वन का मतलब आप यहाँ पर देख सकते हो एन ए, यानी ए ग्रुप में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, इंटू करना है उसका मीन जो है मीन ए, यानी ग्रुप ए में क्या मीन है, प्लस आप यहाँ करेंगे एन टू और इंटू करेंगे आप उसका मीन जो है बी ग्रुप का एक्स बार बी, डिवाइड में आप करेंगे एन ए प्लस करेंगे आप एन बी। इन शॉर्ट आप याद रखिए कि पहले वाले ग्रुप का जो मीन है उसको उसके एन से मल्टीप्लाई करना है, दूसरे वाले का जो मीन है उसको अपने क्लास के एन से मल्टीप्लाई करना है, जो आंसर आएगा उन दोनों को आपको सम करना है और डिवाइड में करना है कि दोनों ग्रुप्स में या दोनों क्लास में टोटल कितने कैंडिडेट्स हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए कि यहाँ पर जो पहला ग्रुप है उसमें ट्वेंटी कैंडिडेट्स हैं और मीन है टेन, ट्वेंटी कैंडिडेट्स हैं और मीन है टेन, इसका मतलब है इनको आप मल्टीप्लाई कीजिए आपस में, ट्वेंटी इंटू टेन वो होता है टू हंड्रेड, उसको आप ऐड करेंगे दूसरे ग्रुप का जो मीन है और नंबर है, यहाँ पर मीन कितना है ट्वेंटी मीन है और नंबर कितना है एटी है, यानी एटी को आप जब ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, तो वो बन जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड ऐसे। और डिवाइड में क्या करना है, डिवाइड में करना है दोनों ग्रुप्स में कितना टोटल है, यानी नंबर ऑफ कैंडिडेट्स या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं दोनों में। यहाँ पर पहले ग्रुप में ट्वेंटी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे, दूसरे ग्रुप में एटी थे, आपको दोनों का सम करना है। यहाँ पर देख लीजिए N one plus N two या N A plus N B, तो दोनों को जब आप सम करेंगे तो एटी प्लस ट्वेंटी वो बन जाएगा आपका हंड्रेड। अब यहाँ पर आपको ये सॉल्व करना है कि इसका आंसर उसके बाद क्या बन जाएगा। ऊपर ये दो सौ था और ये सिक्सटीन हंड्रेड यानी सोलह सौ, सिक्सटीन हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड ये बन जाता है एटीन हंड्रेड। ईजी है, सबको आएगा। डिवाइड क्या करना है आपको हंड्रेड से, ये दो जीरो काट, ये दो जीरो काट, तो आंसर आएगा आपका एटीन। तो एटीन इसका आंसर है, यानी कंबाइंड मीन जो इन दो का बन जाएगा वो एटीन बन जाएगा। तो आंसर में इसने क्या दिया है, बी ये गलत है, ए पार्ट इसका सही आंसर है, एटीन इसका आंसर आ जाएगा। तो ये फार्मूला आप याद रखिए कि जब भी आपको कंबाइंड मीन निकालना होता है आपको देखना होता है कि एक ग्रुप का मीन क्या है और उसमें कितना एन है, उनको मल्टीप्लाई कीजिए। दूसरे ग्रुप का मीन क्या है और दूसरे ग्रुप का एन क्या है, उनको भी आप उसमें मल्टीप्लाई कीजिए। फिर इन मल्टीप्लाई जो आए हमारे पास दो नंबर, इनको ऐड कीजिए और डिवाइड में कीजिए कि कितने दोनों ग्रुप्स को टोटल एन बन जाता है। तो हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पर। आईसीटी स्टैंड्स फॉर, ये क्वेश्चन आया है बहुत बार एग्जाम में। ICT stands for information and communication technology, यानी सी पर इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद thirty seven question, which of the following statements is not correct, कौन सा करेक्ट नहीं है? ए पार्ट करेक्ट नहीं, यानी computer is capable of processing only digital signals, ये एक करेक्ट नहीं, इसका मतलब बाकी जो हैं वो करेक्ट हैं, उनको भी हम रीड करेंगे ताकि हमको कंप्यूटर से रिलेटेड इनका रिवीजन हो जाए। यानी computer is capable of analysing both quantitative and qualitative data, ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। Appropriate software is required for processing the data, ये भी इंपॉर्टेंट कंडीशन है। Computer is capable of processing digital as well as analogue signal, ये भी सही है। उसके बाद चलेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर।
Which of the following is the appropriate definition of information technology? कौन सी अप्रोप्रिएट डेफिनेशन है? तो सी पर इसका सही आंसर है information technology refers to the use of hardware and software for storage, retrieval, processing and distributing information of many kinds. तो ये इसका सही हो जाएगा। उसके बाद 39 question, which of the following statements is correct? कौन सा करेक्ट है? यहाँ पर दो ऑप्शन आप देख लीजिए, बाकी दो नेक्स्ट पेज पर हैं। यहाँ पर देख लीजिए ये दो हैं और सही इसका सी पर यानी virus is, virus is a part of software. उसके बाद हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 40 पर। Which of the following is correct statement? यहाँ पर कौन सा करेक्ट है? D part, all of the above, यानी सारे करेक्ट है, तो इनको आप रीड कीजिए एक बार। Computers can be used for diagnosing the difficulty of a student in learning a subject. Psychological test can be done with the help of a computer provided a software is available. C कहता है कि a set of instructions is called a program. ये सारे सही हैं और इनको भी याद रखिए, important है। 41 question, global warming during winter becomes more pronounced at the, तो डी पर इसका आंसर है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। उसके बाद 42 question, in the study of man environment interaction, the statement of Miss Semple that the humans are solely the product of their environment is, तो सी पार्ट a fact, इसका सही आंसर है। 43 question, in analysis of man environment relationship, programmatic possibilism implies that, C part इसका आंसर है the man has to watch and assess the situation and then go ahead with resource utilization. उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 44 question, arrange column second in proper sequence so as to match it with column first and choose the correct answer from the codes given below. Column first, column second है, यहाँ पर एक्टिविटी है, यहाँ पर नॉइज लेवल है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिए। नीचे कोड्स में आंसर दिया हुआ है और आपको इसका आंसर यहाँ पर कर देना है। आंसर इसका बी पार्ट है, यानी पहले को सेकंड आएगा ऐसे, फिर बी को फर्स्ट आएगा इस तरह से, उसके बाद सी को फोर्थ आएगा यहाँ पर और इसको थर्ड आएगा। तो याद रखिए हियरिंग के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, 1 डेसिबल, विस्परिंग 30 डेसिबल और interference with sleep 30 to 50 decibels. अगर नॉइज़ होगा यानी नॉर्मल टॉक जो होता है वो 60 डेसिबल तक होता है। 45, the maximum loss of forest land in India is caused by, तो ए पार्ट इसका आंसर है रिवर वैली प्रोजेक्ट्स।
Forty six question, in which year the University Grants Commission was established? Simple question है, एस्टेब्लिश्ड की बात यहाँ पर हो रही है तो 1953। इस रिलेटेड आपको एक और इंपॉर्टेंट डेट याद रखना है, वो है 1956। इस दिन क्या हुआ, इस दिन वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी बन गई थी यूजीसी। उसके बाद question number 47, another name of basic education और नई उसका नाम क्या है दूसरा? सी पर इसका आंसर है वर्धा एजुकेशन प्लान, या इसको वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन भी कहा जाता है। उसके बाद question number 48, the idea of democratic decentralisation in India was popularised by, यहाँ दो ऑप्शंस हैं, बाकी दो ऑप्शंस हम नेक्स्ट पेज पर देखेंगे। यहाँ देख लीजिए बाकी दो ऑप्शंस, लेकिन सही आंसर इसका है C part B R Mehta committee 1957। उसके बाद 49 question, in India a political party is recognised as a national और regional party by the B part Election Commission of India. उसके बाद 50 question, which of the following factor is responsible for the increase in the role of government in developing countries? यहाँ पर ये चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उसके बाद यहाँ से आपको आंसर चूज करना है। सही इसका ए पार्ट है, ए और डी जिसमें शामिल है। ए कहता है इकोनॉमिक प्लानिंग और डी कहता है emergence of the concept of welfare. चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, team teaching has the potential to develop. Answer है इसका C part, the habit of supplementing the teaching of each other. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, Which of the following is the most important characteristic of open book examination system? ये important question है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है अब तक, यानी it compels students to think. उसके बाद question number 3, which of the following methods of teaching encourages the use of maximum senses? इसका आंसर बी पार्ट है laboratory method. Question number 4, which of the following statement is correct? A part यहाँ पर करेक्ट है, communicator should have fine senses. उसके बाद fifth question, an effective teacher is one who can, यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक है कंट्रोल द क्लास, दूसरा है गिव मोर, बाकी पोर्शन इसका दूसरे पेज पर है, more information in less time. C कहता है कि मोटिवेट स्टूडेंट्स टू लर्न और डी कहता है करेक्ट द असाइनमेंट्स केयरफुली। ये इधर का पोर्शन यहाँ पर आ गया है, तो आपको बताना है कि सही क्या है। सही इसका आंसर है सी पार्ट, यानी मोटिवेट स्टूडेंट्स टू लर्न, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन यहाँ पर है।
Six, one of the following is not a quality of researcher. कौन सा रिसर्चर की क्वालिटी नहीं है? डी पार्ट है his assertion to outstrip the evidence, ये यहाँ पर सही नहीं है। बाकी जो तीन है वो सही है, उनको भी रीड करेंगे हम। Unison with that of which he is in search, ये इंपॉर्टेंट कंडीशन है। He must be of alert mind और सी कहता है कीननेस इन इंक्वायरी, ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है रिसर्चर से related. Next question, A satisfactory, a satisfactory statistical quantitative method should not possess one of the following qualities. तो डी पार्ट इसका सही आंसर है फ्लेक्सिबिलिटी। उसके बाद next question, books and records are the primary source of data in book. Books और रिकॉर्ड्स जो होते हैं वो प्राइमरी सोर्स होता है किस टाइप की रिसर्च में इनको प्राइमरी सोर्स कहा जाता है। ए पार्ट इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इसको याद रखिए। हिस्टोरिकल रिसर्च, कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि हिस्टोरिकल रिसर्च में कौन कौन सा प्राइमरी सोर्स है, वहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिए जाते हैं, तो उनमें से आपको चूज़ करना है। हिस्टोरिकल रिसर्च में आपको याद रखना है कि प्राइमरी सोर्स हम उनको कहते हैं जो कि बुक्स होती हैं या रिकॉर्ड्स होती है, उनको हम कहते हैं प्राइमरी सोर्स। उसके बाद ninth question, which of the following statement is correct. यहाँ पर कौन सा करेक्ट है? ए पार्ट यहाँ पर करेक्ट है, objectives should be pin pointed. उसके बाद tenth question, the important prerequisite of a researcher in sciences, social sciences and humanities are, यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, एक ऑप्शन नेक्स्ट पेज पर है, यहाँ पर देख लीजिए। नेक्स्ट टॉपिक, सही आंसर इसका बी पार्ट है। अब ये बी पार्ट क्या है वो हम देखते हैं। बी पार्ट यहाँ पर है supervisor, topic, critical analysis, patience, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है रिसर्चर के लिए। उसके बाद यहाँ पर पैसेज दिया गया है 11 से 15 तक, तो पैसेज को कैसे सॉल्व किया जाता है इसके लिए मैंने आपको अलग से वीडियो बना दिया है। प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको JKSET, LASET, NTA NET के नाम का जो लिस्ट मिलेगा उसमें आपको इस पर अलग से वीडियो मिल जाएंगे कि पैसेज को हम कैसे सॉल्व करते हैं और किस तरह से हम इनको कम टाइम में 100% एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम ये सॉल्व नहीं करेंगे। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.